दोस्तों नमस्कार, Exam Conquers चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं केदारनाथ मिश्रा। दोस्तों आगामी पीसीएस परीक्षा को ध्यान में रखते हुए एक जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है जहां से पीसीएस में प्रश्न पूछे जाने की संभावना बहुत ज्यादा है, वो है नवीनतम नियुक्तियों से संबंध में। तो अभी तक घटनासार में जितना मैटर दिया हुआ है हमने उसको और कंपाइल कर लिया है और उन महत्वपूर्ण जो नियुक्तियां हैं उनको अलग कर लिया है जिनकी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है। तो चलिए उन नियुक्तियों को जल्दी से देख लेते हैं। इन नियुक्तियों में जिस जिनको भी हमने अलग किया है परीक्षा में केवल इन्हीं से प्रश्न पूछे जाने की संभावना ज्यादा है। ठीक है, तो बहुत ज्यादा नियुक्तियां पढ़ने की जरूरत नहीं है, कुछ इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हैं उनको देख लेते हैं। ठीक है, तो चलिए पहली नियुक्ति है आरती सरीन। आरती सरीन जो है इन्हें ये है वाइस एडमिरल। ठीक है ना, आरती सरीन क्या है, वाइस एडमिरल है। और इन्हें जो है, एक मिनट रुकिए मैं थोड़ा सा पेन को सही कर लूं। आरती सरीन वाइस एडमिरल है। ठीक है, और इन्हें सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा यानी armed force armed force medical service की पहली महिला महानिदेशक नियुक्त किया गया है। ठीक है ना, तो आरती सरीन क्या है, वाइस एडमिरल है और इन्हें सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा यानी A F M A F M S armed force medical service की पहली महिला महानिदेशक नियुक्त किया गया है और एक अक्टूबर 2024 को इन्होंने कार्यभार ग्रहण किया है। इंपॉर्टेंट है, इन्हें याद रखिएगा। ठीक है, चूंकि ये पहली महिला महानिदेशक बनी है ए एफ एम एस की। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं टीवी नरेंद्रन। टीवी नरेंद्रन कौन है? यह टाटा स्टील के सीईओ हैं। ठीक है, इस समय टीवी नरेंद्रन टाटा स्टील के सीईओ हैं और इन्हें जो है वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, टीवी नरेंद्रन को वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है और इस पद पर पहुंचने वाले वे अब तक केवल दूसरे भारतीय हैं। ठीक है, तो आप सोच रहे होंगे पहले भारतीय कौन है, तो इनसे पूर्व वर्ष 2021 में सज्जन जिंदल जो जिंदल ग्रुप के चेयरमैन हैं, इन्होंने वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के चेयरमैन की जो है अध्यक्षता, वो चेयरमैन नियुक्त हुए थे ये वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के। तो देखिए टीवी नरेंद्रन को वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का चेयरमैन नियुक्त किया गया है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है ना, नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए नोएल टाटा, आपको पता है कि हाल ही में रतन टाटा जी का निधन हो गया था। अब नोएल टाटा जो है ये रतन टाटा जी के सौतेले भाई हैं। ठीक है, और ये टाटा ट्रस्ट के नए चेयरमैन नियुक्त हो गए हैं। ठीक है ना, तो यह प्रश्न पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टाटा न केवल भारत का बल्कि दुनिया का बहुत विश्वसनीय ब्रांड है, तो इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा है यह जरूर जानना चाहेगा और आयोग भी इसे पूछेगा। ठीक है, तो नोएल टाटा टाटा ट्रस्ट के नए चेयरमैन नियुक्त हुए हैं। ठीक है, इसके साथ साथ नोएल टाटा के पास और क्या पदभार है, तो Tata international limited, Voltas limited और टाटा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन के भी वह चेयरमैन हैं। तो इसके भी चेयरमैन है वो पहले से हैं, कुछ के उपाध्यक्ष भी हैं वो, तो उसकी चर्चा हमने नहीं किया है। तो नोएल टाटा को टाटा ट्रस्ट का चेयरमैन नियुक्त किया गया है, यह इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए कविता सहाय। कविता सहाय क्या है? यह है सर्जन और वाइस एडमिरल भी हैं ये, और भारतीय नौसेना में चिकित्सा सेवाओं के महानिदेशक का पद संभालने वाली पहली भारतीय महिला बनी है, ठीक है ना। तो कविता सहाय कौन है? यह सर्जन है, वाइस एडमिरल है और भारतीय नौसेना में चिकित्सा सेवाओं के महानिदेशक का पद संभालने वाली पहली महिला बनी है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अभी आपने ऊपर देखा कि ऊपर भी हमने जो है इसकी चर्चा की है, आरती सरीन, इन्होंने क्या है सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा में पहली महिला महानिदेशक हुई हैं। अब आगे हैं कविता सहाय, इन्होंने जो है नौसेना में चिकित्सा सेवाओं के महानिदेशक का पद संभालने वाली ये पहली महिला बनी है। यह दोनों इंपॉर्टेंट है, मिलान करने को आ सकता है कि आरती सरीन कहाँ है, कविता सहाय किसमें है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह, तो ये है भारतीय वायुसेना के नए अध्यक्ष। कौन है? एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह क्या है? ये भारतीय वायुसेना के नए अध्यक्ष बने हैं और इन्होंने air chief marshal Vivek Ram Chaudhari का स्थान लिया है, ठीक है ना। तो एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह भारतीय वायुसेना के नए अध्यक्ष और इन्होंने air chief marshal Vivek Ram Chaudhari का स्थान लिया है और इनकी नियुक्ति हुई है 30 सितंबर 2024 को, ठीक है। आप एज it is इतना ही पढ़ लीजिएगा, इससे ज्यादा इनके बारे में कुछ नहीं पूछा जाएगा। हमने केवल कंपाइल कर दिया है और केवल उन्हीं चीजों को रखा है जिनको परीक्षा में पूछा जाएगा, तो आपको इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आप इसको ऐसे ही पढ़ लीजिएगा, इससे ज्यादा इनके बारे में कुछ नहीं पूछा जाएगा। अब देखिए संजीव खन्ना, संजीव खन्ना जी क्या है? यह सुप्रीम कोर्ट के इक्यानवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त हुए हैं, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं संजीव खन्ना। और पचासवें जो चीफ जस्टिस थे वो डी वाई चंद्रचूड़ जी थे, वो रिटायर हो गए और उनकी जगह पर सुप्रीम कोर्ट के जो नए चीफ जस्टिस बने हैं, यानी इक्यावनवें चीफ जस्टिस संजीव खन्ना जी बने हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं सतीश कुमार। सतीश कुमार जी जो है रेलवे के, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं, ठीक है। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? जया वर्मा सिन्हा का स्थान लिया है। सतीश कुमार रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष नियुक्त और जया वर्मा सिन्हा का स्थान इन्होंने लिया है। खास बात यह है कि यह रेलवे बोर्ड के पहले दलित अध्यक्ष भी हैं, ठीक है ना। रेलवे बोर्ड के पहले दलित अध्यक्ष भी हैं, तो इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है इनके बारे में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आनंद महिंद्रा। आनंद महिंद्रा को आप जानते हैं, यह महिंद्रा समूह के चेयरमैन है, ठीक है। आनंद महिंद्रा महिंद्रा समूह के चेयरमैन है और इन्हें जो है तेलंगाना में स्थापित यंग इंडिया स्किल्स यूनिवर्सिटी के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। अब इसमें देखिए दो चीजें याद रखिएगा कि यंग इंडिया स्किल्स यूनिवर्सिटी की स्थापना कहाँ की गई है, तो तेलंगाना में की गई है, ठीक है ना। यंग इंडिया स्किल्स यूनिवर्सिटी की स्थापना तेलंगाना में की गई है और इसके चेयरमैन बने हैं आनंद महिंद्रा, जो महिंद्रा समूह के चेयरमैन है, ठीक है ना।
नेक्स्ट देखते हैं, देखिए विजया रहाटकर, आपने नाम सुना होगा, यह राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष नियुक्त हुई हैं अभी हाल ही में। विजया रहाटकर राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष नियुक्त हुई हैं, ठीक है। इसके पहले ये जो है महाराष्ट्र महिला आयोग की अध्यक्ष भी थी और औरंगाबाद की महापौर भी थी, औरंगाबाद महाराष्ट्र की, ठीक है ना। तो राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष नियुक्त, नियुक्त हुई विजया रहाटकर। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह प्रश्न आ रहा है आपकी परीक्षा में। और इसके पूर्व ये जो है मैंने इसलिए जोड़ दिया है क्योंकि आजकल लोक सेवा आयोग एक से अधिक कथनों में प्रश्न पूछता है, ठीक है ना, तो इसीलिए मैंने इसे जोड़ दिया है। पूर्व में ये महाराष्ट्र महिला आयोग की अध्यक्ष थी और औरंगाबाद की महापौर भी रह चुकी हैं, ठीक है। अब देखिए राष्ट्रीय महिला आयोग के बारे में जान लेते हैं। यह एक वैधानिक संस्था है और इसकी स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है ना। वैधानिक संस्था है और इसकी स्थापना राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को की गई थी। और इसकी पहली अध्यक्ष यानी राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष कौन थी? सुश्री जयंती पटनायक। पहली अध्यक्ष थी सुश्री जयंती पटनायक, राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष थी, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू जी क्या है? यह भारत के पूर्व सीएजी हैं, ठीक है ना। गिरीश चंद्र मुर्मू भारत के पूर्व सीएजी हैं और सित-, सितंबर 2024 में Asian organisation of supreme audit institution यानी एसोसाई का अध्यक्ष इन्हें नियुक्त किया गया है, ठीक है। गिरीश चंद्र मुर्मू क्या है? यह भारत के पूर्व सीएजी है और सितंबर 2024 में Asian organisation of supreme audit institution मतलब एसोसाई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है और इनका कार्यकाल वहां रहेगा 2024 से 2027 तक, यानी तीन वर्ष के कार्यकाल के लिए इनकी नियुक्ति एसोसाई में की गई है, ठीक है। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें याद रखिएगा। देखिए गिरीश चंद्र मुर्मू के स्थान पे के संजय मूर्ति, कौन है? के संजय मूर्ति। के संजय मूर्ति को भारत के नए नियंत्रक महालेखा परीक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है ना। नए सीएजी बने हैं के संजय मूर्ति, ठीक है ना। तो के संजय मूर्ति नए सीएजी बने हैं यह गिरीश चंद्र मुर्मू के स्थान पे, ठीक है ना। तो इन्हें याद रखेंगे आप। अब देखिए सीएजी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए सीएजी क्या है? यह एक संवैधानिक प्राधिकरण है, मतलब comptroller auditor general of India. ये सीएजी जो है भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक एक संवैधानिक प्राधिकरण है, ठीक है ना। यह भारत सरकार और राज्य सरकारों के वित्तीय लेन देन का ऑडिट करता है, ठीक है ना। तो यह भारत सरकार और राज्य सरकारों के वित्तीय लेन देन का ऑडिट करता है, ठीक है। लोक वित्त का संरक्षक कहा जाता है, ठीक है ना। अब देखिए इनकी नियुक्ति और कार्यकाल के बारे में है।
नियुक्ति किसके, सीएजी की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और इसका कार्यकाल होता है छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो, ठीक है ना। तो सीएजी की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा, कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी पहले हो। सेवा शर्तें, सेवा शर्तें क्या है ध्यान लेते हैं। सेवा शर्तें एवं हटाने की जो प्रक्रिया है वह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान है, ठीक है ना। तो इसकी सेवा शर्तें और हटाने की प्रक्रिया सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान है और संसद की अनुमति के बिना इन्हें नहीं हटाया जा सकता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इनके बारे में। जो संवैधानिक प्रावधान है वह क्या है। देखिए अनुच्छेद 148 सीएजी के संबंध में है और यह नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का प्रावधान करता है, इनके पद का प्रावधान करता है। फिर अनुच्छेद एक सौ उनचास आता है, यह सीएजी के कर्तव्यों और शक्तियों को परिभाषित करता है। किसको? कर्तव्यों और शक्तियों को परिभाषित करता है अनुच्छेद एक सौ उनचास, ठीक है। अब अनुच्छेद 150 की चर्चा करते हैं। यह भारत सरकार और राज्य सरकारों के खातों का निर्माण और रख रखाव संबंधी प्रावधान की बात करता है। अनुच्छेद 150 भारत सरकार और राज्य सरकारों के खातों का निर्माण और रखरखाव संबंधी प्रावधान की चर्चा करता है। और अनुच्छेद एक सौ इक्यावन, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह सीएजी की रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी जाती है, ठीक है ना। राष्ट्रपति इस रिपोर्ट को संसद में प्रस्तुत करते हैं और राज्य स्तर पर यह प्रक्रिया राज्यपाल द्वारा की जाती है, ठीक है। तो अगर प्रश्न पूछा जाए कि किस अनुच्छेद में वर्णित है कि सीएजी की रिपोर्ट को राष्ट्रपति संसद में प्रस्तुत करते हैं, तो अनुच्छेद एक सौ इक्यावन है। या कभी ऐसा भी प्रश्न पूछा गया है एक आध बार कि राष्ट्रपति सीएजी की रिपोर्ट कहाँ प्रस्तुत की जाती है और कौन प्रस्तुत करता है, तो इन दोनों बातों को याद रखिएगा, ठीक है। भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के पद की जो चर्चा अनुच्छेद 148 में है, ठीक है। कर्तव्यों और शक्तियों का वर्णन एक सौ उनचास में है और इसकी रिपोर्ट देने के लिए राष्ट्रपति को रिपोर्ट सौंपी जाएगी, राष्ट्रपति इसे संसद में रखेगा, यही प्रक्रिया राज्य में राज्यपाल करेगा, ठीक है ना। तो यह इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। अब देखिए सीजी, सीएजी का जो महत्व है, हमने ऊपर ही बताया कि सीएजी जो है यह भारत में वित्तीय पारदर्शिता और जवाबदेही को सुनिश्चित करता है, यह भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। एक लाइन में यह पूछा जा सकता है कि सीएजी के संबंध में कौन सा कथन सही है, कौन गलत है। तो सीएजी भारत में वित्तीय पारदर्शिता और जवाबदेही को सुनिश्चित करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए अगली नियुक्ति है प्रीति सूदन की। प्रीति सूदन यूपीएससी की अध्यक्ष बनने वाली दूसरी महिला है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी की अध्यक्ष बनने वाली दूसरी महिला, इनसे पूर्व कौन था? रोज एम मैथ्यू। यह प्रश्न एक बार पूछा भी गया है पीसीएस में कि यूपीएससी की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, तो यह थी रोज एम मैथ्यू थी, उन्नीस सौ बानवे से लेके उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी के बीच में, ठीक है। तो यूपीएससी की पहली महिला अध्यक्ष थी रो, रोज एम मैथ्यू और दूसरी महिला अध्यक्ष बनी है अभी प्रीति सोनी, प्रीति सूदन, सॉरी प्रीति सूदन। तो आप इन्हें याद रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इन्होंने मनोज सोनी का स्थान लिया है। तो यह परीक्षा में इनके बारे में पूछा जा सकता है या मिलान करने के लिए आ सकता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, लेफ्टिनेंट जनरल साधना सक्सेना नायर, ठीक है। इनके बारे में जानते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल साधना सक्सेना नायर कौन है। तो यह है चिकित्सा सेवा यानी सेना के, सेना के चिकित्सा सेवा के महानिदेशक का पद ग्रहण करने वाली पहली महिला है। और सबसे खास बात यह है कि यह प्रयागराज उत्तर प्रदेश की निवासी है। तो लेफ्टिनेंट जनरल साधना सक्सेना नायर यह चिकित्सा सेवा सेना के महानिदेशक का पद ग्रहण करने वाली पहली महिला है। और उससे भी खास बात यह है कि यह प्रयागराज उत्तर प्रदेश की निवासी हैं, तो इन्हें याद रखिएगा। अब देखिए तीन महिलाएं चिकित्सा सेवा में आ गई सेना में, एक है आरती सरीन, दूसरी है कविता सहाय और तीसरी है लेफ्टिनेंट जनरल साधना सक्सेना। इन तीनों को आप याद रखिएगा। मैं फिर से बता देता हूं, आरती सरीन, इनसे इनके संबंध में पूछा जा सकता है कौन किस में, किस विभाग में, किस सेना में, किस पद पे है। आरती सरीन, कविता सहाय, देखिए आरती सरीन, कविता सहाय और, और साधना सक्सेना नायर। कौन है? साधना सक्सेना नायर। तो इन तीनों को आप याद रखिएगा, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए रणधीर सिंह। रणधीर सिंह क्या है? यह पूर्व निशानेबाज हैं, 1978 के बैंकॉक एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता है, ठीक है। पूर्व निशानेबाज 1978 के बैंकॉक एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता है। नई दिल्ली में आयोजित एशियाई ओलंपिक परिषद की 44वीं आम सभा में ओसीए, ओसीए मतलब ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया का पहला भारतीय अध्यक्ष निर्वाचित किया गया है, ठीक है ना। तो कौन है रणधीर सिंह? रणधीर सिंह पूर्व निशानेबाज है और 1978 के बैंकॉक एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता है। उससे इंपॉर्टेंट है जो नवीनतम नियुक्ति हम लोग पढ़ रहे हैं कि इनकी नियुक्ति नई दिल्ली में आयोजित एशियाई ओलंपिक परिषद की 44वीं आम सभा में Olympic council of Asia OCO, OCA का पहला भारतीय अध्यक्ष निर्वाचित किया गया है। इस पद, इस प्रतिष्ठित पद को पाने वाले ये पहले भारतीय हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अब इसमें दो प्रश्न ध्यान रखिएगा। एक प्रश्न ऐसा भी पूछा जा सकता है कि एशियाई ओलंपिक परिषद की जो आम सभा हुई वो कहाँ हुई 44वीं, तो वह नई दिल्ली में हुई। और इसके अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया पहले भारतीय अध्यक्ष के रूप में ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के, तो रणधीर सिंह को नियुक्त किया गया। तो ये दो प्रश्न अलग अलग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एंटोनियो कोस्टा के बारे में जान लेते हैं। आप इनके बारे में जानते होंगे, यह पुर्तगाल के पूर्व प्रधानमंत्री हैं और इन्हें यूरोपीय संघ के शीर्ष निकाय यूरोपीय परिषद यानी यूरोपियन काउंसिल का नया अध्यक्ष चुना गया है। बस इतना ही जानना है इनके बारे में, इससे ज्यादा कुछ नहीं जानना। एंटोनियो कोस्टा कौन है? पुर्तगाल के पूर्व प्रधानमंत्री और यूरोपीय संघ के शीर्ष निकाय यूरोपीय परिषद यूरोपियन काउंसिल का नया अध्यक्ष इन्हें चुना गया है, बस, ठीक है। इससे ज्यादा कुछ न जानिए, बहुत ज्यादा बाहर लेने की जरूरत नहीं है।
नेक्स्ट देखते हैं उर्सुला वान डेर लेयन, ये कहाँ की हैं? ये जर्मनी की हैं और इन्हें लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए यूरोपीय आयोग का अध्यक्ष निर्वाचित किया गया। तो उर्सुला वान डेर लेयन कौन है? यह जर्मनी की हैं और लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए इन्हें यूरोपीय आयोग का अध्यक्ष निर्वाचित किया गया है। पहली बार इन्हें निर्वाचित किया गया था 1 नवंबर 2019 को, अब दूसरी बार निर्वाचित किया गया है। अब देखिए इनका जो कार्यकाल है, जो यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है वह 5 वर्ष का होता है। कितना होता है? 5 वर्ष का कार्यकाल होता है। तो ये पहला कार्यकाल 1 नवंबर 2024 को खत्म होगा, वहां से दूसरा कार्यकाल शुरू होगा, ठीक है ना। तो याद रखिएगा इन्हें यूरोपीय आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नियुक्त किया, ये लगातार इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं मार्क रूटे। मार्क रूटे हैं नीदरलैंड के पूर्व प्रधानमंत्री और ये जो है नाटो के, मतलब नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के नए महासचिव चुने गए हैं। मार्क रूटे नीदरलैंड के पूर्व प्रधानमंत्री हैं और ये नाटो के नए महासचिव चुने गए हैं। रूटे के नाटो से जोड़ लीजिएगा, याद रहेगा। अब देखिए यह इंपॉर्टेंट है, इस समय चर्चा में है क्योंकि जो रूस का युद्ध हो रहा है, किसके साथ हो रहा है? वर्तमान में जो रूस और यूक्रेन का युद्ध हो रहा है उसमें जो नाटो की भूमिका है वो बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए नाटो चर्चा में बना हुआ है लगातार। तो मार्क रूटे का नाटो के नए महासचिव बने हैं, इनके समक्ष चुनौतियां बहुत है। नाटो चूंकि यूक्रेन युद्ध से जुड़ने के कारण ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है ना। तो मैं इसे पहले से बता दे रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट है। मार्क रूटे नीदरलैंड के पूर्व प्रधानमंत्री और नाटो के नए महासचिव चुने गए हैं। नाटो के बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी और इसका मुख्यालय है ब्रुसेल्स, बेल्जियम। नाटो की स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास और मुख्यालय ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। और इसके कुल सदस्य देश कितने हैं? 32, 32 सदस्य देश हैं नाटो के, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं साइमन मैक। साइमन मैक कौन है? यह एक अमेरिकी प्रोफेसर हैं और भारत के पहले एआई यूनिवर्सल एआई यूनिवर्सिटी मुंबई के संस्थापक कुलपति हैं, ठीक है। मतलब भारत के पहले artificial intelligence universal AI university Mumbai के संस्थापक कुलपति का पदभार संभालने वाले पहले विदेशी नागरिक हैं, ठीक है ना। तो जो भारत की पहली एआई यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सल यूनिवर्सिटी, उसके संस्थापक कुलपति के रूप में साइमन मैक को नियुक्त किया गया है और ये अमेरिकी प्रोफेसर हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं एडमिरल दिनेश कुमार। एडमिरल दिनेश कुमार कौन है? यह है 26वें नौसेना अध्यक्ष। बस इतना जान लीजिए कौन है दिनेश कुमार, 26वें नौसेना अध्यक्ष हैं बस, ठीक है। संजय कुमार मिश्रा के बारे में जानते हैं, यह कौन है? यह पूर्व न्यायाधीश है। इन्हें जीएसटी अपीलीय न्यायाधिकरण के पहले अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। किसके लिए? जीएसटी अपीलीय न्यायाधिकरण के पहले अध्यक्ष के रूप में संजय कुमार मिश्रा को नियुक्त किया गया है। इनका कार्यकाल होगा 4 वर्ष का। अब देखिए जीएसटी अपीलीय न्यायाधिकरण केंद्रीय वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम 2017 के तहत गठित हुई, ठीक है ना। तो इसके बारे में भी जान लीजिए। और इसकी मुख्य पीठ है नई दिल्ली, ठीक है। तो संजय कुमार मिश्रा जीएसटी अपीली न्यायाधिकरण के पहले अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं चूँकि पहले अध्यक्ष हैं इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। और इनका कार्यकाल है चार वर्ष का। जीएसटी अपीली न्यायाधिकरण केंद्रीय वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम 2017 के तहत गठित हुआ है और इसकी मुख्य पीठ है नई दिल्ली। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मनोज पांडा के बारे में जान लेते हैं। मनोज पांडा कौन है? यह प्रसिद्ध अर्थशास्त्री हैं और इन्हें सोलहवें वित्त आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। कौन है मनोज पांडा? प्रसिद्ध अर्थशास्त्री हैं और इन्हें सोलहवें वित्त आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं किशोर मकवाना। किशोर मकवाना कौन है? यह है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष। किशोर मकवाना को राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है और इन्होंने स्थान किसका लिया है? विजय सांपला का। विजय सांपला की जगह अब किशोर मकवाना राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष होंगे। नेक्स्ट देखते हैं नवनीत सहगल। नवनीत सहगल कौन है? पूर्व आईएएस हैं और प्रसार भारती बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति हुए हैं। यह भी इंपॉर्टेंट है। नवनीत सहगल कौन है? पूर्व आईएएस हैं और प्रसार भारती बोर्ड के अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट देखते हैं सेंथिल पांडियन के बारे में जान लेते हैं। भारतीय प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी हैं कौन? सेंथिल पांडियन भारतीय प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी हैं और डब्ल्यूटीओ विश्व व्यापार संगठन में भारत के राजदूत नियुक्त हुए हैं। तो सेंथिल पांडियन कौन है? सेंथिल पांडियन है भारतीय प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी और ये क्या नियुक्त हुए हैं? यह नियुक्त हुए हैं डब्ल्यूटीओ में भारत के राजदूत। ठीक है, तो सेंथिल पांडियन के बारे में आप जानते रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अब डब्ल्यूटीओ के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई थी? डब्ल्यूटीओ की स्थापना स्थापना हुई थी एक जनवरी, डब्ल्यूटीओ की स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। ठीक है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? अंतरराष्ट्रीय व्यापार को सुगम बनाना और जो व्यापार से संबंधित विवाद हैं उनका निपटारा करना। ठीक है ना, साथ ही वैश्विक व्यापार नियमों को लागू करना भी डब्ल्यूटीओ का काम था। इसका मुख्यालय कहाँ है? डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय बताइए। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय है जिनेवा, स्विट्जरलैंड। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? जिनेवा है, स्विट्जरलैंड में। ठीक है ना, डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। और देखिए इसमें वर्तमान में जो सदस्य देश हैं वो कितने हैं? एक सौ चौसठ सदस्य हैं। सदस्य कितने हैं डब्ल्यूटीओ के? एक सौ चौसठ सदस्य देश हैं डब्ल्यूटीओ के। ठीक है ना, अब देखिए कभी-कभी जो है यह पूछा जाता है कि उरुग्वे, उरुग्वे समझौता किससे संबंधित है? तो उरुग्वे समझौता जो है वो गैट से संबंधित है, जो general agreement of tariff and trade से संबंधित था, उरुग्वे दौर की वार्ता, और यह आगे चलकर यही विश्व व्यापार संगठन में कन्वर्ट होती है। तो अक्सर पीसीएस में परीक्षा में पूछा जाता है कि उरुग्वे दौर की वार्ता का संबंध किससे है। आपको याद होगा कि उरुग्वे दौर की वार्ता का संबंध किससे है, तो इसका संबंध अगर गैट दिया है तो गैट होगा, अगर गैट नहीं दिया सीधे डब्ल्यूटीओ दिया है तो डब्ल्यूटीओ से भी उरुग्वे दौर की वार्ता का संबंध है। तो सिर्फ इतना याद रखिएगा, बहुत बोझ देने की जरूरत नहीं, ठीक है ना। तो उरुग्वे दौर की वार्ता गैट या डब्ल्यूटीओ से संबंध में है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए विकासशील, विकासशील ये किसी देश का नाम नहीं है, एक व्यक्ति का नाम है, उनका नाम है विकासशील और यह वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी हैं। इन्हें जो है एडीबी यानी एशियाई विकास बैंक का नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। किसको? विकासशील को। विकासशील को एडीबी यानी एशियाई विकास बैंक का नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। कब? जनवरी 2024 में। तो यह याद रखिएगा, एडीबी के नए कार्यकारी निदेशक यानी एशियाई विकास बैंक के नए कार्यकारी निदेशक हैं विकासशील, ठीक है ना। अब देखिए एडीबी के बारे में जान लेते हैं। एडीबी की जो स्थापना हुई वो 19 दिसंबर उन्नीस को हुई थी। इसका मुख्यालय है मनीला फिलीपींस में और इसके सदस्य देशों की संख्या है 68, ठीक है, इतना याद रखिएगा। बस एडीबी की स्थापना 19 दिसंबर उन्नीस को, मुख्यालय मनीला फिलीपींस, सदस्य 68 कंट्री है इस समय। और अभी हाल ही में विकासशील को जो है कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है एडीबी में, भारत के, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं और आखिरी पॉइंट है आज का, डॉक्टर समीर शाह। डॉक्टर समीर शाह भारतीय मूल के ब्रिटिश हैं, ठीक है ना, भारतीय मूल के ब्रिटिश नागरिक हैं ये, और इन्हें बीबीसी के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया। तो क्या है, डॉक्टर समीर शाह भारतीय मूल के ब्रिटिश नागरिक हैं और इन्हें बीबीसी के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया, ठीक है। तो दोस्तों ये जो नवीनतम नियुक्तियों से संबंधित पॉइंट है, इसके संबंध में जो महत्वपूर्ण फैक्ट थे वो हमने आपको बता दिए। किताबों में बहुत कुछ दिया है लेकिन हमने बिल्कुल कंपाइल कर दिया है, केवल उन्हीं तथ्यों को इकट्ठा किया है जिनके परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बहुत ज्यादा है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी इन चीजों के बारे में बहुत आसानी से पता चल सके। क्योंकि current affairs का मैटर बहुत ज्यादा होता है, इसलिए सभी पढ़ के हम परीक्षा में याद रख के नहीं जा सकते, इसलिए उसको कंपाइल करना अपना काम है। मैं ऐसी ही छोटी-छोटी वीडियो आपको बना के देता रहूंगा, आप इसे पढ़िए, current affairs में आप कहीं गलत करके नहीं आएंगे। तो अभी के लिए इतना ही। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि कोई भी नई अपडेट आपको तुरंत मिले। और अगर इन तथ्यों की आप पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल और WhatsApp Channel ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। टेलीग्राम पे और व्हाट्सएप पे आप Exam Conquers के नाम से आप चैनल सर्च करेंगे तो वहां आपको यह चैनल मिल जाएगा। उसका लोगो भी है, एक पेन है और उसके नीचे Exam Conquers येलो में लिखा है, येलो और ब्लू का उसमें कॉम्बिनेशन है। तो वहां से आप इन तथ्यों की पीडीएफ आईजीटी डाउनलोड कर सकते हैं और उसे बार-बार दोहरा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना, इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए तथ्यों के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मेहनत से पढ़ते रहिए। बहुत-बहुत धन्यवाद।